दोस्तों, आज की इस वीडियो के लिए लेकर आया हूँ आईपीएल और क्रिकेट की दुनिया के बड़े अपडेट्स। सनराइजर्स हैदराबाद के नए कप्तान हुए घोषित, लखनऊ सुपर जायंट्स को मिला नया कोच, चेन्नई सुपर किंग्स और बाकी टीमों का कब और कहां पर हुआ कैंप शुरू। ईशान किशन पर आई सबसे बड़ी अपडेट, सनराइजर्स हैदराबाद को कोच के मामले में लगा तगड़ा झटका, महेंद्र सिंह धोनी पर बड़ी खबर, गौतम गंभीर ने लिया यू टर्न और भी ढेर सारे अपडेट्स आईपीएल और क्रिकेट की दुनिया जुड़े आपको बताने वाले हैं। और बस आपको आराम से पूरा वीडियो अंत तक देखना है। दोस्तों, आपके लिए वीडियोस रोज लाते हैं और ये हमारी आईपीएल अपडेट सीरीज का सात सौ तिरानवेवां वीडियो है। और यदि हमारे चैनल का ऐसा नहीं है तो बिना देर के चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। चलिए देखते हैं अपना सबसे पहला अपडेट। दोस्तों, हमारी सबसे पहले अपडेट निकल कर आ रही है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की तरफ से। आपको बता दें कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम बहुत जल्द अपने नए कप्तान को घोषित करने वाले हैं और सूत्रों की मानी जाए तो सनराइजर्स हैदराबाद की टीम पैट कमिंस को अपना नया कप्तान घोषित कर सकते हैं। सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने बीस दशमलव पांच शून्य करोड़ में IPL 2024 के ऑक्शन में पैट कमिंस को खरीदा था और उन्हें खरीदने के पीछे यह भी मकसद था कि उन्हें कप्तानी सौंपी जाएगी। पैट कमिंस की बात की जाए तो एक तो वह बहुत ही ज्यादा हाईली रेटेड इंटरनेशनल कप्तान है, साथ में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया की टीम को एशेज भी जिताया है, साथ में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप और वनडे वर्ल्ड कप में भी जीत दिलाई है। और वहीं पर यदि हम अभी फिलहाल के सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के कप्तान एडन मार्करम की बात करें तो वह दो सीजन सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान रहे, जहां पर साल 2022 में उनकी कप्तानी में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने आठवें नंबर पर खत्म किया था पॉइंट टेबल में, तो वहीं पर 2023 में दसवें नंबर पर उन्होंने पॉइंट टेबल में खत्म किया था। तो ऐसे में बहुत ही कम चांस है कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम एडन मार्करम को अपना कप्तान रखने वाले हैं IPL 2024 में भी। और जैसे ही सनराइजर्स हैदराबाद की टीम अपना नया कप्तान घोषित करते हैं, सबसे पहले आपको हम अपने Telegram channel पर बताएंगे। तो आईपीएल नजदीक है तो ऐसे में आईपीएल के सारे अपडेट्स वगैरह सबसे पहले आपको हमारे Telegram channel पर मिलते हैं। तो बिना देर के हुए हमारे Telegram channel को डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से जरूर ज्वाइन कर लें। चलिए देख लेते हैं अपना दूसरा बड़ा अपडेट। दूसरी अपडेट निकल कर आ रहा है लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम की तरफ से। लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने कल अपना नया असिस्टेंट कोच घोषित किया है। उन्होंने साउथ अफ्रीका के पूर्व बल्लेबाज रह चुके लैंस क्लूसनर को अपना असिस्टेंट कोच घोषित किया है, जैसा कि आप यहाँ तस्वीर में देख सकते हैं। इसके पहले लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने अपने हेड कोच को बदला था, जो कि बने थे जस्टिन लैंगर, और अब उनके असिस्टेंट कोच बन चुके हैं Lance Klusener. Lance Klusener Mumbai Indians की तरफ से असिस्टेंट कोच हुआ करते थे बहुत साल पहले, जब शॉन पोलक मुंबई इंडियंस के हेड कोच रहा करते थे। चलिए देखते हैं अपना तीसरा बड़ा अपडेट। दोस्तों, ये अपडेट निकल कर आ रहा है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से, जहां पर चेन्नई सुपर किंग्स की टीम ने अपना आईपीएल का कैंप शुरू कर दिया है। चेन्नई के चेपॉक मैदान में एक एक करके चेन्नई सुपर किंग्स के सभी खिलाड़ी इस प्रैक्टिस कैंप में पहुंचने वाले हैं, जहां पर कुछ खिलाड़ी जो कल ही ज्वाइन किए उनमें नाम आता है सिमरजीत सिंह, राजवर्धन हैंगरगेकर, मुकेश चौधरी, प्रशांत सोलंकी, अजय मंडल, दीपक चहर, इसके साथ ही ऋतुराज गायकवाड़। तो ऐसे में जो पहला बैच इंडियन प्लेयर्स का है वह चेन्नई पहुंच चुका है और कल से उनका आधिकारिक तरीके से कैंप शुरू होने वाला है, जिसकी आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि फोटोज और वीडियोस प्रोवाइड करते रहेंगे। चलिए देखते हैं अपना चौथा बड़ा अपडेट। दोस्तों, अपडेट निकल कर आ रहा है ईशान किशन की तरफ से। आपको बता दें कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने कुछ दिनों पहले सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट सूची जारी की थी, जिसे लेकर ईशान किशन और श्रेयस अय्यर ऐसे दो बड़े नाम थे जो सुर्खियाँ में बने हुए थे, क्योंकि उन्हें सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया गया और अय्यर और किशन को भारतीय टीम में लगातार मौके मिल रहे थे, उसके बावजूद भी उन्हें इस लिस्ट में शामिल नहीं किया गया। विशेष रूप से ईशान किशन की बात करें तो उन्होंने निजी कारणों का हवाला देते हुए दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ से ब्रेक दिए जाने की मांग की, जिसके बाद उनकी मांग को स्वीकार भी कर लिया गया था। उम्मीद थी कि नेशनल टीम से ब्रेक लेने के बाद ईशान किशन को डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते हुए देखा जाएगा, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। और अब उनको लेकर एक बड़ा खुलासा सामने आया है, जहाँ पर ईएसपीएन क्रिक इन्फो की एक रिपोर्ट सामने आई है, जिसमें उजागर किया गया है कि इस समय चल रही भारत बनाम इंग्लैंड टेस्ट सीरीज़ के दौरान भारतीय क्रिकेट टीम मैनेजमेंट ने ईशान किशन से संपर्क साधा था। वहीं किशन का कहना था कि वो अब भी खेलने के लिए तैयार नहीं है। इस बीच ध्रुव जुरेल विकेट कीपर बल्लेबाज के रूप में भारतीय टीम से जुड़े हैं, जिन्होंने चौथे टेस्ट में नब्बे रन और उनचालीस रन की अहम पारियाँ खेली, जिसकी वजह से उन्हें मैन ऑफ़ द मैच का अवार्ड भी मिला। तो ऐसे में हम देख रहे हैं कि ईशान किशन से बीसीसीआई कॉन्टैक्ट भी कर रहे हैं, उसके बाद भी ईशान किशन भारतीय टीम की तरफ़ से नहीं खेलना चाह रहे हैं। अब वह क्या चाहते हैं, क्या पूरा मैटर है, अभी तक तो सामने नहीं आया है, लेकिन यदि इस तरह से ईशान किशन का रवैया रहता है तो हो सकता है कि वह भारतीय टीम के सिनेरियो से बाहर भी हो सकते हैं और उन्हें फिर आईपीएल वगैरह भी खेलने के मौके नहीं दिए जाएँगे। इस पर आपकी क्या राय है, नीचे कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा। चलिए देखते हैं अपना पांचवा बड़ा अपडेट। दोस्तों अपडेट निकल कर आ रहा है सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की तरफ़ से। आपको बता दें कि सनराइजर्स हैदराबाद की टीम के कोचिंग स्टाफ में शामिल थे डेल स्टेन और यह उम्मीद था कि वह सनराइजर्स हैदराबाद की टीम की तरफ़ से कोचिंग स्टाफ मैनेजमेंट वगैरह में देखने को मिलेंगे IPL 2024 में भी, लेकिन उन्होंने इस साल IPL 2024 में सनराइजर्स हैदराबाद के कोचिंग स्टाफ के लिए अवेलेबल नहीं रहने की जानकारी दे दी है, यानी कि वह इस साल ब्रेक लेना चाहते हैं और अगले साल वह वापसी करने वाले हैं। तो ऐसे में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम अभी फ़िलहाल में एक बॉलिंग कोच की तलाश में होंगे और बहुत जल्द उनके नए बॉलिंग कोच आपको देखने को मिलने वाले हैं। चलिए देखते हैं अपना छठा बड़ा अपडेट। दोस्तों अपडेट निकल कर आ रहा है महेंद्र सिंह धोनी की तरफ़ से। आपको बता दें कि महेंद्र सिंह धोनी के एक दोस्त है परमजीत सिंह, जिन्होंने महेंद्र सिंह धोनी के आईपीएल के फ्यूचर के बारे में एक बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट दी है और हम तो उम्मीद यही करते हैं कि यह स्टेटमेंट बिल्कुल ही सही हो। असल में उन्होंने बताया है कि महेंद्र सिंह धोनी सिर्फ़ इस साल का ही सीज़न नहीं खेलेंगे, बल्कि वह जिस तरह का फिट है, जिस तरह का उनका मेंटेलिटी है, वह आने वाले एक सीज़न में और खेलेंगे, यानी कि IPL 2025 में भी आपको चेन्नई की तरफ़ से धोनी खेलते हुए दिख सकते हैं। ऐसा कहना है महेंद्र सिंह धोनी के एक बहुत ही क्लोज फ्रेंड का। तो ऐसे में सोशल मीडिया वगैरह में तो महेंद्र सिंह धोनी ज़्यादा बयान वगैरह देते नहीं है, ज़्यादा अपनी मौजूदगी दिखाते नहीं है कि वह क्या करेंगे, कैसे करेंगे, लेकिन अपनी बातों को वह दोस्तों तक तो शेयर करते होंगे और उन्हीं दोस्तों ने इस तरह की जानकारी दी है। तो क्या आप भी धोनी को अगले साल भी आईपीएल में देखना चाहते हैं कि नहीं, नीचे हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए देखते हैं अपना सातवां बड़ा अपडेट। दोस्तों अपडेट निकल कर आ रहा है गौतम गंभीर की तरफ़ से। गौतम गंभीर ने एक बहुत ही बड़ा फैसला लिया है, जहाँ पर फ़िलहाल में वह दो काम एक साथ कर रहे थे, जहाँ पर दिल्ली में वह अपने पॉलिटिकल ड्यूटीज़ को निभा रहे थे, एक मंत्री के पोस्ट पर थे, तो वहीं पर क्रिकेट में कमेंट्री वगैरह भी करते थे, कोचिंग वगैरह भी करते थे। तो ऐसे में अब वह पूरी तरह से पॉलिटिकल करियर को छोड़ना चाहते हैं, वह मंत्री वगैरह नहीं रहना चाहते हैं और पॉलिटिक्स क्विट करने के बारे में बोल रहे हैं और पूरा फोकस करने वाले हैं वह क्रिकेट पर। उन्होंने अपने पार्टी प्रेसिडेंट जेपी नड्डा को ट्वीट करके बोला है कि उन्हें उनके पॉलिटिकल ड्यूटी से मुक्त कर दिया जाए और वह पूरी तरह से क्रिकेट कमिटमेंट्स पर ध्यान देना चाहते हैं। और उन्होंने जो ट्वीट किया आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं। चलिए देखते हैं अपना आठवां बड़ा अपडेट। दोस्तों, ये अपडेट निकल कर आ रहा है पाकिस्तान सुपर लीग की तरफ़ से, जहाँ पर पाकिस्तान सुपर लीग में किरण पोलार्ड खेल रहे थे और पाकिस्तान सुपर लीग फ़िलहाल में चल भी रहा है। और इसी बीच अनंत अंबानी का जो शादी है उसमें उन्हें इन्विटेशन मिला था, तो उन्होंने बीच में ही पाकिस्तान सुपर लीग को छोड़कर वह भारत आ गए और यहाँ पर वह पार्टी अटेंड कर रहे हैं। तो यह दिखाता है कि खिलाड़ी पाकिस्तान सुपर लीग को कितना ज़्यादा सीरियसली लेते हैं और जैसे ही पार्टी खत्म होगा वह फिर से पाकिस्तान सुपर लीग को ज्वाइन कर लेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं वीमेन प्रीमियर लीग की। तो वीमेन प्रीमियर लीग भी काफ़ी ज़्यादा ज़ोर शोर से चल रहा है, जहाँ पर अभी तक नौ मुकाबले खेले जा चुके हैं और इन नौ मुकाबलों में सबसे ज़्यादा बेहतरीन प्रदर्शन किया है मुंबई इंडियंस की टीम ने, जिन्होंने अपने पिछले चार मुकाबलों में तीन मुकाबले जीते हैं। तो वहीं पर दिल्ली की टीम ने तीन मुकाबलों में दो जीते हैं और सबसे बेकार प्रदर्शन रहा है गुजरात जायंट की टीम का। पूरा पॉइंट टेबल आप यहाँ स्क्रीन पर देख सकते हैं और वुमेन प्रीमियर लीग के अपडेट्स आपके लिए हम अलग से नहीं देते हैं, सारे अपडेट्स आपको हमारे Telegram चैनल पर देखने को मिल जाते हैं। साथ में क्रिकेट की दुनिया की बाकी की अपडेट्स भी हमारे Telegram चैनल पर आपको मिलते रहती है। तो हमारे Telegram चैनल को क्रिकेट वगैरह के सारे अपडेट्स के लिए ज़रूर ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों ये हमारे आज की आईपीएल और क्रिकेट पर कुछ बड़ी खबरें। इस तरह की अपडेट्स और वीडियोस आपके लिए हर दिन लाते हैं। तो हमारे साथ बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपनी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।